नमस्कार, Dwivedi Ji ka kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सफ़ेद बैगन का एक नया डिश बनाएंगे। तो इससे पहले कि आप मेरे चैनल पर पहले बार आए हो तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लें और बगल में बेल बटन को क्लिक कर दें। तो यहाँ पे हमने चार बैगन लिया है वाइट, और बैगन को हमने अच्छी तरह से पानी से धुल लिया है। धुलने के बाद एक कॉटन के कपड़ा से बिल्कुल सुखा देना है, इसमें नमी नहीं होना चाहिए। और इसके बाद इसका जो ऊपर का डंठल है इस तरह से साफ करते हुए हमें निकाल देना है। इस तरह आप देख सकते हैं। और एक बार हम चेक करते हैं, आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी कुछ नहीं है कीड़ा वगैरह। तो बैगन जो है बिल्कुल साफ है और मुलायम है। तो इस तरह से हमें बीच बीच से फाड़ देना है, ऊपर का पूरा डंठल निकाल दें और बीच से फाड़ लें। फाड़ने के बाद एक बार चेक भी कर लें, कोई कीड़ा वगैरह ना हो। बैगन अच्छा होना चाहिए और थोड़ा सा मुलायम होना चाहिए, ज़्यादा बीज नहीं होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं हमने पूरा बैगन फाड़ लिया है। अब चलिए आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने कढ़ाई रखा है और गैस का फ्लेम मीडियम पे है और इसमें हम डालते हैं सरसों का तेल। सरसों का तेल हमारा जो है गरम हो गया है और इस बैगन को हम इसमें डाल देंगे। इस तरह आप देख सकते हैं। और बैगन जब भी आप डालें तो ये जो कटा हुआ भाग है ऊपर होना चाहिए, इसे पलट के ना डालें। अब इन्हें पलट कर हम थोड़ा सा इस तरह आप देख सकते हैं हमें पलट देना है। गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल हाई नहीं होना चाहिए, गैस का फ्लेम धीमा होना चाहिए, ना ज़्यादा हाई हो और ना ही ज़्यादा धीमा हो। अब आप देख सकते हैं एक बार हम चेक कर ले रहे हैं। देखिए अच्छी तरह से बैगन जो है हमारा सॉफ्ट मुलायम गल गया है और इनका तेल अच्छी तरह से आप निचोड़ दें। इसके बाद इन्हें जो है हम एक बाउल में निकाल देते हैं। इस तरह आप देख सकते हैं।
और इसके बाद इसमें हम डालते हैं दो टमाटर। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चार पांच हरा मिर्चा है और आठ दस कलियां लहसुन की है। तो इन सारे चीज़ों को हम थोड़ा सा फ्राई कर देंगे इस तरह, आप देखिए, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और टमाटर जो है इन्हें भी हम फ्राई कर देंगे। और ये लहसुन जो है इनको हम निकाल ले रहे हैं। अब इन्हें थोड़ा सा हम चेक कर लेते हैं एक बार। अगर टमाटर हमारा गल गया है तो हम इन्हें निकाल लेते हैं। इस तरह देखिए बिल्कुल गल गया है। और गैस का फ्लेम अब बंद करते हैं और टमाटर को निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं सारा चीज़ हमारा फ्राई हो गया है। बहुत इजी रेसिपी है, जब भी आप चाहें तब बना सकते हैं। और बस इसे एक कुंडी ले लेते हैं और इसमें इसको अब हम डाल देते हैं इस तरह से। अब इसको अच्छी तरह से हम दबाते हुए इन्हें मिला देंगे। थोड़ा सा कूट देना है अच्छी तरह से। अगर आपके पास इस तरह से नहीं है तो आप हाथ से भी मैश कर सकते हैं। एक नया चोखे का रेसिपी है जो कि शायद आपको बहुत अच्छा लगेगा और इजली आपके घर में बन के तैयार हो जाएगा। कोई भी सुविधा ना हो तो इस तरह से चोखा का रेसिपी आप घर पे बना के तैयार करें और मुझे कमेंट में लिखें कि ये चोखे का रेसिपी कैसा लगा। बिल्कुल नया तरीका है। लोग कहते हैं हमारे पास बड़ा बैगन नहीं है, मोटा बैगन नहीं है, हम चोखा नहीं बना सकते। तो आप एक बार इस रेसिपी को देख के घर पे जो भी बैगन होगा, छोटा या बड़ा, सफ़ेद या काला, जो भी बैगन होगा, तो आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। अब देखिए हमने अच्छी तरह से कूट दिया है, सारा चीज़ अच्छी तरह मिक्स हो गया है। और आपको लिट्टी बनाना है घर पे, तो जैसे कि लोग ओवन में लिट्टी बनाते हैं, तो ओवन में लिट्टी बनाने के बाद इस तरह से आप चोखा बना के खाएं, बहुत बढ़िया लगेगा। चावल दाल के साथ भी खाएं, बहुत लाजवाब लगेगा। और इसमें अब ऊपर से हम डालते हैं कटी हुई प्याज, कटी हुई धनिया, और इसमें डालते हैं थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक है।
ध्यान रहे कि जब भी आप इस चोखे को बनाएं तो सरसों के तेल में ही बनाएं। अब इसमें हम डालते हैं अचार का मिर्चा होता है जो भरा वाला, तो थोड़ा सा डाल देते हैं, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आ जाता है, जिसका रेसिपी हमने अपने चैनल पे ऑलरेडी डाल रखा है। और इसके बाद इसमें हम निचोड़ देते हैं थोड़ा सा नींबू। नींबू डालने के बाद स्वाद और भी बढ़िया हो जाता है। और इनका जो भी बीज है निकाल लेते हैं। हाथ को थोड़ा सा हमने अच्छी तरह से साफ कर लिया, धो लिया है। और एक बार हाथ लगाने के बाद ही चोखे में मज़ा आ जाता है। तो आप देखिए चोखा कितना लाजवाब बन के तैयार हुआ है। अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा। तो इस तरह से चोखा हमारा बन गया है। अब चलिए हम इन्हें एक प्लेट में निकाल देते हैं। देखिए कितना लाजवाब बन के तैयार हुआ है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इस lockdown में आप चोखा बनाएं, घर पे खाएं, बिल्कुल सादा, सेहत के लिए फ़ायदेमंद। तो बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए।